Hello students, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, आज की इस वीडियो में हम करेंगे elimination method. Class 10th का टॉपिक है ये। और elimination method में क्या करना होता है वो पूरी प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर, तो आप ध्यान से समझेंगे। देखिए, सबसे पहले हमारे पास दो इक्वेशन है, find value of x and y, और हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स एंड वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो फर्स्ट है जैसे x plus y equal to seven and second x minus y equal to three. तो सॉल्यूशन में आप क्या लिखेंगे, पहले सबसे पहली स्टेप होगी आप इन दोनों इक्वेशंस को राइट डाउन कर लेंगे। X plus y equal to seven and x minus y equal to three, this is first equation and this is second. अब आप यहाँ पर देखेंगे कि एक जो हमारा वेरिएबल है वो है प्लस का और एक है माइनस का। यदि ऐसी सिचुएशन आपको मिल जाए और दोनों इक्वल हैं, यहाँ भी y है यहाँ भी y है, ठीक है, यहाँ यदि मान लो थ्री वाई होता, यहाँ टू वाई होता, तो पहले मैं ये कोफिशिएंट्स क्या करता, इक्वल करता। लेकिन अभी ये सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, एक प्लस का है y, एक माइनस वाई, दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो गए, ठीक है, कट गए, और x plus x add हो जाएंगे, कितना आ जाएगा, two x, two x equal to seven plus three ten, then two x equal to ten and x equal to कितना आ जाएगा आपका, ten upon two, two five ज़ा टेन, एक्स इक्वल टू फाइव। ये आपकी x की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब क्या करेंगे, put the value of x in equation first. अब x की जो वैल्यू आई मेरी फाइव, इसको फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देंगे, या सेकंड में भी कर सकते हैं आप। X plus y equal to seven, then x की जगह पर क्या आ गया, five plus y equal to seven, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन, ये प्लस का फाइव था उधर जाएगा माइनस फाइव हो जाएगा, then y equal to two, ठीक है। अब आप लास्ट में लिखेंगे ये hence x equal to five and y equal to two, ये आपका आंसर आएगा। इस तरह से आपने ये क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं, ठीक है। बस स्टेप्स ध्यान में रखनी है कि सबसे पहले इक्वेशंस को नाम दे के लिखना है आपने, फिर आपने चेक करना है कि कहीं उनके वेरिएबल्स जो गिवन है वो प्लस माइनस के साइन में है या नहीं है, फिर आपने देखना है कि क्या जो कोफिशिएंट हैं उनके वो आपके इक्वल हैं या नहीं है। यदि इक्वल नहीं है तो पहले कोफिशिएंट्स इक्वल होंगे, ठीक है। देखिए कैसे मैं एक क्वेश्चन के थ्रू और समझाता हूँ आपको।
ये two x plus three y equal to five and x plus five y equal to eight. अब आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ तो टू एक्स है, यहाँ ओनली एक्स है, यहाँ थ्री वाई है, यहाँ फाइव वाई है। तो या तो एक्स वाले इक्वल कर लो आप या वाई वाले, कोई भी एक टर्म इक्वल कर लो, आपके ऊपर डिपेंड है, ये कोई दिक्कत नहीं है। या तो एक्स वाली टर्म इक्वल करो, जैसे यहाँ टू एक्स है तो यहाँ भी टू एक्स बनाओ, या यहाँ पर जैसे थ्री वाई है तो इसको किसी तरह से इसके साथ में इक्वल करो। तो देखिए two x plus three y equal to five, this is first equation, and x plus five y equal to eight, this is second equation. हम क्या करेंगे, मैं ये इक्वल कर लेता हूँ, तो मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय टू, ये जो इक्वेशन टू है इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया किस टू से। तो देखो टू से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स था और ये इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स हो जाएगा। पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है आपने, ये ध्यान रखना है। खाली ये मत करना कि ओनली एक्स एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया that's it खत्म, नहीं, पूरे इक्वेशन को। तो ये टू एक्स हो गया, टू फाइव ज़ा टेन वाई, टू एट ज़ा सिक्सटीन, हो गए इक्वल। ये two x plus three y equal to five first equation थी। अब मल्टीप्लाई करके हमारी आई है two x plus ten y equal to sixteen. आप ये वाई वाली टर्म भी इक्वल कर सकते थे, तो वाई वाली इक्वल करते तो फर्स्ट इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ता, फाइव से, एंड सेकंड को थ्री से। समझ आई बात? तो ये हो जाता फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ये हो जाता थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। एक दूसरे से अपोजिट से मल्टीप्लाई कर दिया करो, एक दूसरे से अपोजिट से। जैसे इसके साथ में यहाँ पर वन है तो इसको मल्टीप्लाई वन से, इसके साथ में यहाँ पर टू है तो सेकंड को मल्टीप्लाई टू से। ये इक्वल करने होते तो यहाँ फाइव है, इस फर्स्ट वाले इक्वेशन को फाइव से कर देते। यहाँ पे इस फर्स्ट में देखो थ्री है तो सेकंड वाले को किससे मल्टीप्लाई कर देते, थ्री से, ये इक्वल हो जाते। ठीक है, ऐसे आप चेक कर सकते हैं। अब जैसे मैंने फर्स्ट इक्वल किया था तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर साइन एक जैसे हैं, तो जब साइन एक जैसे हो तो आपने नीचे वाले नंबर के साइन जो हैं, जो आपने इक्वल करी है टर्म और उसके साइन सेम है, जैसे ये भी देखो टू एक्स प्लस का, ये भी टू एक्स प्लस का, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे नीचे वाली टर्म के, ध्यान रखेंगे आप लोग। ठीक है, यदि साइन पहले से ही आपके प्लस माइनस में है, फॉर एग्जांपल मान लो ये प्लस का है और ये माइनस का होता है एक्स, तो फिर मैं साइन चेंज नहीं करता, वो डायरेक्ट कट जाते हैं आपके। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में हुआ था, वाई वाई वाले जो प्लस माइनस के थे तो वो कैंसिल आउट हो गए थे।
अब यहाँ पर नहीं है तो साइन चेंज करेंगे, ये माइनस हो गया, ये प्लस का था माइनस हो गया, ये प्लस का था माइनस हो गया। अब ये टू एक्स से टू एक्स कैंसिल आउट हो गए और three minus ten y, three में से टेन वाई को माइनस करेंगे तो माइनस के seven y equal to five में से सिक्सटीन माइनस करेंगे माइनस इलेवन, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया एंड वाई की वैल्यू आ गई eleven upon seven. Then put the value of y in equation first, first में रखेंगे two x plus three y equal to five, two x as it is plus three y की जगह पर आ गया eleven by seven equal to five and two x plus eleven को थ्री से multiply thirty three upon seven equal to five and two x equal to five, ये plus thirty three by seven equal to के उधर जाएगा minus thirty three by seven and LCM लिया इसका हमने, सेवन एलसीएम हुआ, सेवन फाइव ज़ा thirty five minus thirty three, that means two x equal to two by seven and x equal to आएगा टू बाई सेवन, यहाँ टू मल्टीप्लाई में इधर आएगा अपॉन हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो गया, x equal to one by seven and y equal to eleven by seven. ये आपकी दो वैल्यूज आ जाएंगी। ठीक है, तो समझ आया सभी को ये elimination method. ये आप प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चंस की तो आपको इजीली अच्छे से समझ आ जाएगा। बस आपने स्टेप्स में यही याद रखना है कि आपने जो आपके कोफिशिएंट्स हैं वो इक्वल करने हैं पहले। यदि वो इक्वल हैं तो डायरेक्ट सोल्व हो जाएंगे, अदरवाइज उनको पहले इक्वल करो, फिर चेक करो कि साइन, यदि प्लस माइनस के साइन हैं उनमें जो आपने इक्वल किए हैं तो वो डायरेक्ट कैंसिल आउट हो जाएंगे, और यदि प्लस माइनस नहीं है, सेम साइन है, चाहे वो माइनस के हैं चाहे प्लस के हैं, सेम साइन है, तो आप पहले क्या करेंगे, नीचे वालों के साइन चेंज करेंगे। ठीक है, और देन फिर उसको सोल्व करेंगे, आपके आंसर्स आ जाएंगे। जब एक आपका वेरिएबल आ जाए कोई भी एक्स या वाई, तो फिर उसकी वैल्यू को आपने दूसरी इक्वेशन में पुट कर देना है। अदर इक्वेशन है आपके पास, फर्स्ट इक्वेशन में या सेकंड में, किसी में भी पुट कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ से आपकी दूसरे वेरिएबल की वैल्यू आ जाएगी और फिर ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। तो यही मेथड हमारा elimination method कहलाता है। इक्वेशन सॉल्व करने का सबसे इजी मेथड है ये। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। ओके।